हेलो फ्रेंड्स, देसी तड़का चैनल में आपका स्वागत है। मैं सुधा आपके लिए लेकर आई हूँ एक बेहतरीन डिश। जब भी आपको तीखा और चटपटा खाने का मन करता है तो जो सबसे पहले नाम याद आता है वो है panipuri. तो यहाँ पर आपको मैं बताऊंगी panipuri का तीखा और चटपटा पानी बनाना और साथ में उसका चटपटा मसाला बनाना भी। और आप इसे बहुत आसानी से बना सकते हैं घर पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं चटपटा तीखा panipuri masala और उसका पानी बनाना। तो सबसे पहले हम बनाएंगे यहाँ पर panipuri के लिए चटपटा पानी। panipuri का पानी बनाने के लिए हमें चाहिए सबसे पहले कुछ पुदीने के पत्ते, एक नींबू, थोड़ी सी धनिया की पत्ती, एक हरी मिर्च। अब सभी को मिक्सर के जार में डालकर हम एक बारीक पेस्ट बना लेंगे। पेस्ट बनाने के लिए इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी। लीजिए, हमारा panipuri का पेस्ट तैयार है। इसको हम डालते हैं एक बाउल में और उसमें डालते हैं ठंडा ठंडा पानी। और उसमें ऐड करते हैं एक चम्मच panipuri masala, जो कि आपको आसानी से मार्केट में मिल जाएगा। मसाले को आपस में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और उसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार काला नमक। देखिए कितना बढ़िया कलर है हमारे panipuri के पानी का। और अब इसमें ऐड करते हैं एक नींबू का रस। आप अपने हिसाब से खट्टा बना सकते हैं इस पानी को। अगर आपको ज़्यादा नींबू चाहिए तो आप ज़्यादा नींबू या कम नींबू कर सकते हैं। अब इसमें डालेंगे हम बेसन की बूंदी।
लीजिए, अब हमारा तीखा चटपटा panipuri ka pani तैयार है। और हम अब बनाएँगे panipuri के लिए मसाला। Panipuri के मसाला बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिया है उबली हुई मटर, जिसको हमने हल्दी और नमक डाल कर सॉफ्ट उबाल लिया है। इस उबले हुए मटर का प्रयोग आप आलू टिक्की चाट में भी कर सकते हैं, जो कि मेरी पिछली रेसिपी है। इसका लिंक मैंने यहाँ पर आपको दे दिया है। अब इसमें डालेंगे हम दो चम्मच चाट मसाला, एक मीडियम साइज़ की बारीक कटी हुई प्याज, थोड़ी सी धनिया पत्ती, एक हरी मिर्च। आप चाहे तो अपने हिसाब से इसे ज़्यादा तीखा या कम कर सकते हैं। अब सभी सामग्रियों को आपस में अच्छी तरह मिक्स कर लीजिए और हमारा मसाला तैयार है। तो हमने यहाँ पे तीखा और चटपटा पानी भी बना लिया और एक चटपटा मसाला भी तैयार कर लिया। तो चलिए हम panipuri को सर्व करते हैं और इसमें डालते हैं अपना चटपटा मसाला और तीखा खट्टा चटपटा पानी और panipuri का आनंद लेते हैं। मेरी फैमिली में तो सभी को ये panipuri बहुत पसंद है। आप भी अपनी फैमिली और दोस्तों को खिलाइए और चटपटे panipuri का आनंद लीजिए। तो यदि आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, कमेंट करके ये ज़रूर बताइए कि आपको मेरी panipuri की रेसिपी कैसी लगी। तो फिर मिलते हैं अपने अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।